Hello everybody, welcome back to another video of Motor Update. So friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो 3-4 बाइक जो की अगले 4-5 महीने मैं आपको देखने को मिल सकती हैं और जो की जिनकी रेंज होगी एक लाग से तीन लाग के बीच में यहाँ पर मैं मिडल सेगमेंट कवर कर रहा हूँ ताकि मॉस्ट आप दो पीपल उन बाइक को बाइक कर सकें और हाई पर नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैजॉरिटी को देख के चलना पड़ता है तो यहां पर मैं वो चार बाइक सापके सामने रखनगा और आप लोग को पता चल पाएगाww उन चार बाइक के बारे में d Je Less भीआ कड फोकाइगा ने क्यंब आप इस की क्या चूपने में अजी पर क्ती हुए और दिकtså Extreme 160R तो यार Hero Extreme 160R आप लोगों पता होगा बहुत कम लोगों पता होगा भी Hero ने अपनी Extreme 200R लाँच करी थी अभी क्या बोलता है मार्केट में जो की मतलब commercially failed हो चुकी है मतलब उतनी ज़्यादा कोई लेता नहीं उस बाइक को क्यों और इसकी जो pricing होगी वो होगी 95,000 से 1 lakh के बीच में आपको देखने को मिलेगी इसमें आपको single channel ABS देखने को मिलेगा और मतलब जो standard है वो तो single channel ABS जो आप normal model होगा वो भी उसमें भी आपको मिलेगा देखने को इसके high end variant में जो रहेगा उसमें दो diff brake आपको देखने को मिलेगे एक तो आगे और एक पीछे साइड में और इसकी जो power produce करेगी है जो बाइक है वो 15.41 PS के आसपास की power produce करेगी है बाइक जो कि मतलब इस segment के साब से ठेटा power है और 4-5 second के बीच में यह आपको 0-60 की speed achieve करवा करेगी तो कि मतलब एक काफी जादे standard है मतलब normal है कि हर और मतलब बाइक इतनी 160 segment की से जादे करती नहीं है और इसका जो price tag है वो भी काफी सही है और यह compete करेगी basically Jixer के साथ और यह अपनी TBS Apache 160 के साथ और वी के साथ यह compete करने वाली है market में और देखना होगा कि इसकी क्या success से रहती है क्योंकि वह तो failed हो चुकि है extreme 200R हम लोगों पता है और इसमें आपको BS6 देखने को मिलेगा और साथिफात इसमें कोई liquid cool technology और oil cool technology यूग नहीं की जा रही है क्योंकि यह normal segment की bike है और इसमें आपको यह coolty देखने को मिलेगा हाला कि अगर यह इसमें अगर oil cooled होता तो काफी जादा अच्छा होता लोगों देखने में और second जो मैं ले रहा हूँ जो की इंडिया की बहुत most popular bike है वो है royal infant classic 350 तो यार काफी जादी यह bike इस time sale हो रही है इंडिया में और लोग इसको काफी जादा पसंद कर रहे हैं इसी के कारण यह इसका एक BS6 वाला model इंडि model है वो 14,000 मतलब महंगा हो चुका है तो लेकिन 14,000 कमपनी ले रही है साथी साथ उसके पाद आपको बहुत कुछ देगी भी जैसे इसमें इस बार आपको alloy wheels देखने को मिलेंगे यहाँ पर कहीं फोटो भी आ रही होगी आप लोग देख सकते हो alloy wheels देखने को मिलेंगे पहले हम लोग को standard spoke वाले wheel देखने को मिलते हैं इसको लोग काफी पसंद नहीं कर रहे थे क्योंकि उसका look bigger जाता तो लोग aftermarket लगवा ले देते alloy wheels दो देखते होए company ने खुदी अब लगाने का सोचा है कि इस बार वो खुदी लगाएंगे alloy wheels तो एक वो देखने को मिलेगा और सातिफात इसमें आपको fuel injection technology देखने को मिलने वाली है और इसमें आपको साथी साथ 20 PS की power और 28 newton meter का torque देखने को मिलेगा almost इतना पहले produce करती थी उतना ही produce कर रही है और काफी जादे इस बार look थोड़ा enhance हो चुका है क्योंकि इस बार company ने alloy wheels उसमें put down कर दिये है तो ठीक है तो यह basic जानकारी मैंने आपको दे दी है बाकि royal infield तो आप लोगों पताईए कि लोग कैसा होता है कैसा नहीं होता चलाने में riding posture तो आपको पताईए और तीसरी जो बाइक है वो है Yamaha MT03 तो यार अभी MT25 launch करी थी Yamaha ने MT15 launch करी थी अभी market में आप लोग देख सकत तो उसी को देख तो है कि वो commercial हीट हो गई थी R15 V3 का एक मतलब आपके अफक्त नेक्ड वर्गन था MT15 वैसे ही है R3 जो बाइक है Yamaha की उसके जैसी ही यह MT03 होने वाली है उसी पे बेवड है पूरी बाइक बट इसमें क्या है इसमें कोई शेरिंग नहीं है यह नेक्ड रहे है मतलब अभी एक्सपेक किया जा रहे है कि वो 3,00,000 रुपए तब होगा और साथी इसमें आपको 6 गेर देखने को मिलेंगे डियूल चैनल ABS देखने को मिलेगा स्टैंडर्ड और इस बाइक में आपको डियूल सिलेंडर इंजन देखने को मिलेगा तो काफी अच्छी पा के साथ ही बेसिकली यह बाइक कंपीट करने वाले है क्योंकि नेक सेग्मेंट की बाइक है और काफी मतलब देखते हैं अभी यह कितनी सक्सेस हो पाती है क्योंकि और डियूक ने काफी पैर जमाए हुए है मार्केट में ठीक है और यह है पलसर 150NS यार पलसर 150NS का मैं कुछ क जानकारी मिली हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और इस वीडियो को लाइक कर देना काफी महनत लगती है बनाने में एडिटिंग भी करनी करती है और साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर फॉलर नहीं किया है तो फॉलो कर दो आपके क्या सुजहाब है वीडियो से डिलेटेट कमेंट कर बता सकते हो तो प्रिंट मिलता हो आपके अगली वीडियो है तिल देन बाई